अस्सलाम वालेकुम गाइस। सो गाइस, अगर आपको गूगल एडसेंस से अप्रूवल नहीं मिल रही या आपकी अर्निंग कम हो रही है तो ऐसे में आप गूगल एडएक्स यूज़ कर सकते हो। Google AdSense and Google AdX की एड्स सेम होते हैं, दोनों में डिफरेंस ये है कि गूगल एडएक्स पर आप रियल टाइम डील कर सकते हो, यानी कि रियल टाइम आप एडवर्टाइजर से एड्स लेके अपने वेबसाइट में लगा सकते हो। अगर आपको गूगल एडसेंस में ज़ीरो पॉइंट वन डॉलर का सी पी सी मिल रही है तो आपको एडएक्स में अगर आप एडएक्स सही तरीके से आप यूज़ करोगे तो आपको ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर का सी पी एम मिलेगा, यानी कि आपकी अर्निंग इंक्रीज हो जाएगी। तो अब ऐसे में गूगल एडएक्स को कैसे यूज़ किया जाए विदाउट एडसेंस। एक तो अगर आपके पास गूगल एडसेंस की अप्रूवल है, यानी कि आपका वेबसाइट गूगल एडसेंस से अप्रूव्ड है और आपको अर्निंग कम हो रही है, तो आप क्या कर सकते हो कि गूगल एडएक्स को लिंक कर सकते हो एडसेंस के साथ और यहाँ से एड्स लेके अपने वेबसाइट में लगा सकते हो। बट अगर आपके पास गूगल एडसेंस अप्रूवल नहीं है, जैसे स्टार्टिंग में कहा, तो फिर कैसे यूज़ किया जाए गूगल एडएक्स की एड्स। ऐसे में अगर आप सर्च करेंगे गूगल में कि भाई मुझे डायरेक्ट अकाउंट क्रिएट करना है एड मैनेजर का, गूगल एड मैनेजर का, तो उसके लिए आपको पता भी होगा कि भाई आपको पाँच मिलियन पेज व्यूज़ चाहिए पर मंथ, जो कि बहुत ज़्यादा है, किसी के पास भी नहीं होते। तो ऐसे में कैसे लगाया जाए एड्स, वो आपको बताने वाला हूँ। आप इजीली लगा सकते हैं। एक एड नेटवर्क आपके साथ मैं शेयर करूँगा, वो एड नेटवर्क आपको गूगल एडएक्स का एक अकाउंट देगा, एक डैशबोर्ड देगा। आप वीडियो एड्स भी लगा सकते हो, डिस्प्ले एड्स भी लगा सकते हो। वीडियो एड्स अगर आप यूज़ करोगे तो कितना सी पी एम मिलेगा, डिस्प्ले एड्स यूज़ करोगे तो कितना सी पी एम मिलेगा, कंप्लीट आपको डिटेल्स देने वाला हूँ, कैसे पे आउट लोगे, कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ। बट उससे पहले गाइस, मैंने अपने इस वेबसाइट पर यानी कि trusted ad networks dot com पर, जहाँ पर हम रिव्यूज़ करते हैं, जैसे हम इस चैनल पर करते हैं, यहाँ पर भी करते हैं, तो मैंने अभी अभी ये एक एड नेटवर्क शेयर की है, तो आप इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपके पास मंथली तीन हज़ार पेज व्यूज़ है, तीन हज़ार व्यूज़ है आपके पास, तो आप इस एड नेटवर्क के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बेस्ट वैल्यू में आपको ये यहाँ पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो इसको ज़रूर चेकआउट कर लेना। अगर आपको अच्छा लगा तो आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तीन हज़ार व्यूज़ तो सभी के पास होते हैं। एंड अगर आपको B M F ads dot com का रिव्यू देखना है, मैं ऑलरेडी इस चैनल पर रिव्यू अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन उसमें मैंने सी पी एम नहीं दिखाया था, तो इस पोस्ट में मैंने आपको सी पी एम भी दिखाया है, तो आप इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं बता देता हूँ कि कैसे भाई हम गूगल एडएक्स की एड्स अपने वेबसाइट में लगाएंगे। तो भाई उसके लिए हम एक एड नेटवर्क का यूज़ करेंगे, ad.plus. अब आप में से कुछ लोगों को ऑलरेडी पता होगा इसके बारे में, और इसका मतलब ये नहीं है मैं वीडियो अभी अपलोड कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे पता नहीं था। भाई अगर आप इस चैनल को विजिट करोगे और देखोगे वीडियोस, तो आपको ज़्यादातर जो वीडियोस है वो एड नेटवर्क्स रिव्यूज़ दिखेंगे। तो हमें पता होता है ये हमारा जॉब है, हम देखते हैं, लेकिन भाई पहले हमें देखना होता है, उसके बाद ही हम यहाँ पे करते हैं रिव्यू, ठीक है। तो अब यहाँ पर भाई इस एड नेटवर्क को भी हमने अप्लाई किया है और इसकी भी जो रिव्यू है यानी कि सी पी एम सी पी सी, वो भी आपको ट्रस्टेड एड नेटवर्क पर मिल जाएगी और इस पर हम वीडियो भी अपलोड कर देंगे। बट यहाँ पर भी आपको मिलेगी, वीडियो से पहले आपको यहाँ पे रिव्यूज़ मिल जाएगी, जैसे हमने B M F ads dot com की की है।
तो यहाँ पर भाई अब आपको आ जाना है ad.plus पर, और यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं कि भाई ये लोग क्लेम करते हैं कि हम थर्टी परसेंट आपकी अर्निंग को इंक्रीज करेंगे डे वन से, ठीक है। तो उसके लिए भाई यहाँ पर साइन अप कैसे करेंगे वो तो मैं बाद में बताऊंगा। पहले यहाँ पर आप देख लेते हैं भाई इनके पास बीस हज़ार प्लस पब्लिशर्स हैं और जो डेली मोशन वेबसाइट है वो आपने देखा ही होगा, वो भी इसी का यूज़ करते हैं, ठीक है। वो आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ये सभी लोग, ठीक है। इसमें डेली मोशन भी यहाँ पे लिस्टेड है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं डेली मोशन। तो अब भाई यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, अगर आपको डिटेल्स चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले एड्स है और ये वीडियो एड्स है। अगर आपकी वेबसाइट पर वीडियो नहीं है, वीडियो कंटेंट पर आप काम नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप फिर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर भाई मैं आपको दिखा देता हूँ सी पी एम, ठीक है। सी पी एम अगर आप यहाँ पर वीडियो एड्स यूज़ करोगे, ठीक है, अगर आप डिस्प्ले एड्स यूज़ करेंगे, पहले डिस्प्ले का यहाँ पे ओपन है तो वो मैं दिखा देता हूँ। तो भाई यहाँ पर जो है अगर आप टायर वन से आपके ट्रैफिक है, मतलब कि जो प्रीमियम कंट्रीज होती है, एक ही कंट्री से अगर आपकी ट्रैफिक है, यू एस ए से ट्रैफिक है, तो आपको यहाँ पे टेन डॉलर का सी पी एम मिलेगा, ठीक है। और इस तरह से नॉर्मली जो यहाँ पे है वो दो डॉलर का सी पी एम आपको मिलेगा ईजिली, ठीक है, क्योंकि गूगल एडएक्स पर ज़्यादातर ब्रांड अवेयरनेस एड्स होते हैं तो आपको सी पी एम इतना मिलेगा ही, ठीक है। और इसी तरह से भाई यहाँ पर हम वीडियो की देख लेते हैं। तो भाई वीडियो का जो यहाँ पे होता है, अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो मेरे भाई यहाँ पर जो सी पी एम होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। जैसे हम यूट्यूब पे आप ये वीडियो वॉच करते हो तो एड्स आते हैं, वैसे ही इनका भी यही सिस्टम होता है। तो यहाँ पर ये जो फिल रेट है वो सत्तर दिखा रहा है भाई, टेन डॉलर का सी पी एम अप टू यहाँ पे थर्टी फाइव डॉलर का सी पी एम आपको मिल सकता है अगर आपकी एक ही कंट्री से व्यूज़ आ रहे हैं। अगर आपके डिफरेंट कंट्रीज से व्यूज़ आ रहे हैं तो आपको टेन डॉलर का सी पी एम यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। और इस तरह से बाकी भी यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगी, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर अगर आप पेमेंट की बात करते हो कि भाई यहाँ से हमें पेमेंट कैसे मिलेगी, ठीक है, मैं ऑलरेडी कुछ एड नेटवर्क्स पर वीडियोस बना चुका हूँ जो कि आपको इसी तरह से गूगल एडएक्स का अप्रूवल देते हैं। लेकिन वो करते क्या है कि भाई एक तो आपसे जब आप अर्निंग करते हो, दस डॉलर अर्न करते हो तो उसमें वो बीस परसेंट खुद रख लेते हैं, अस्सी परसेंट आपको देते हैं, ठीक है। और साथ साथ में ये करते हैं कि उनको अपने डैशबोर्ड में वन डॉलर का सी पी एम मिलता है जब आप उनको एक हज़ार इंप्रेशंस देते हो। और ये आपको क्या करते हैं कि आपको डैशबोर्ड पर zero point one dollar show करता है या zero point zero five show करता है, जहां तक मैंने देखा है, ठीक है। लेकिन इनका ऐसा कोई सिस्टम नहीं होगा, ये डायरेक्ट आपको कनेक्ट करेंगे और डायरेक्ट आपको एड्स देंगे जैसे एड्स आपको चाहिए, ठीक है। इस तरह से पेमेंट की बात करें तो पेपाल है और बैंक ट्रांसफर आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और इनकी भी जो पेमेंट है जैसे गूगल एडसेंस में होता है, इनका भी यही सिस्टम होता है। इनको जो है मंथ के बाद एवरी मंथ इनको पेमेंट मिलती है और इनको जैसे ही मिलेंगे ये आपको करेंगे पेमेंट। तो उसमें फिर फाइव डेज लग सकते हैं या वन वीक लग सकते हैं, यानी कि आप मान के चले कि एवरी मंथ आपको आपकी पेमेंट मिल मिलेगी यहाँ से अगर आप इसको यूज़ करेंगे। जो आपकी एड्स होते हैं वो एडसेंस के ही एड्स होंगे। जैसे कि मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये वेबसाइट दिखा देता हूँ। तो इस पे जो अभी एड्स लगे हुए हैं ये गूगल एडएक्स के एड्स है। तो गूगल एडएक्स और गूगल एडसेंस दोनों सेम है, ठीक है, और सेम एड्स होते हैं। डिफरेंस इसमें क्या होता है वो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि भाई गूगल एडएक्स पर आप रियल टाइम डील कर सकते हो, यही बस है, ठीक है। बाकी यहाँ पर अब आप देख सकेंगे यहाँ पर जो एड्स अभी आएंगे वो भी गूगल एडएक्स की ही एड्स है और ये दोनों सेम ही होते हैं जैसे पहले आपको कहा है, ठीक है। तो अब ये यहाँ पे लोड हो जाएगा, इंटरनेट का इशू है, मैं आपको दिखा देता हूँ भाई, आप देख जाएंगे यहाँ पे किस टाइप के एड्स होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर भाई मैं आपको कुछ और डिटेल्स यहाँ पे दूँ। इसकी जो कंप्लीट रिव्यू है वो मैं, जैसे मैंने आपको कहा कि trusted ad network link description में है, आप यहाँ पे साइन अप भी कर सकते हैं। साइन अप साइन अप होने से आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको ईमेल आएगा, जैसे ही हम यहाँ पे रिव्यू अपलोड करेंगे तो आपको एक ईमेल आएगा। साथ में आप यहाँ पर अपना ग्रुप बना सकते हो, बाकी पब्लिशर्स के साथ आप यहाँ पर बात कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप अपना वेबसाइट ऐड कर सकते हो, अपने लिए डोमेन ले सकते हो। तो ये सभी यहाँ पे पब्लिशर्स है जिन्होंने यहाँ पे साइन अप किया हुआ है, आप भी यहाँ पे साइन अप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखते हैं तो भाई ये जो आप यहाँ पे एड्स देख रहे हो, एड्स बाय गूगल, ये एडसेंस की एड्स नहीं है। इस टाइप की वेबसाइट पर आपको एडसेंस अप्रूवल नहीं देगा, ये गूगल एडएक्स की एड्स है, ठीक है। ये देखिए एड्स बाय गूगल, तो दोनों सेम ही होता है, ठीक है। अब यहाँ पर भाई बाकी मैं आपका यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, कंप्लीट डिटेल्स आप ad.plus की वेबसाइट पर आकर रीड कर सकते हैं। साइन अप कैसे करना है वो बता देता हूँ। तो आपने साइन अप पे क्लिक करना होता है। जैसे आप साइन अप पर क्लिक करोगे, ट्रैफिक का रिक्वायरमेंट नहीं है, शायद ही मैंने आपको, मुझे याद नहीं कि मैंने बताया भी था आपको स्टार्टिंग में, वीडियो के स्टार्टिंग में, ठीक है। यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप डायरेक्ट एडएक्स के पास जाएंगे तो पाँच मिलियन प्लस पेज व्यूज होने चाहिए मंथली, तभी आपको अकाउंट मिल सकता है। और फिर आप आगे किसी को भी जो है वो एड्स दे सकते हो, जैसे ये लोग हमें दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भाई क्या करना है आपको, आपके पास जितनी भी ट्रैफिक है आपको अप्रूवल मिलेगी, बस आपकी वेबसाइट पर कंटेंट होना चाहिए। ये ना हो कि दो तीन आर्टिकल्स आपने रखे हुए हैं और आप कहीं से भी व्यूज़ ले रहे हो और आप चाहते हो कि भाई उस पर मुझे अप्रूवल मिल जाए, तो वो नहीं होगा। बाकी यहाँ पर आप अपना नेम दे सकते हैं, ईमेल एड्रेस, उसके बाद आपने अपना वेबसाइट यहाँ पे एंटर कर देना है। और अगर आप कुछ बताना चाहे तो बता सकते हैं, जैसे कि मैं अपना वेबसाइट मोनेटाइज करना चाहता हूँ, मुझे अप्रूवल नहीं मिल रही है एडसेंस से, वो भी आप बता सकते हैं, कोई बात नहीं, मेरे पास इतनी ट्रैफिक है वो भी बता सकते हैं। वरना आप ऐसे ही इसको छोड़ के यहाँ पर आप जैसे ही गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे तो with in two business days आपको अप्रूवल आ जाएगी। अड़तालीस घंटे में, चौबीस घंटे में आपको यहाँ पर जो है अप्रूवल मिल जाएगी। ये आपको यहाँ पे जो है ads dot T X T के लिए बोलेंगे कि आप अपने वेबसाइट में ऐड कर दो, तो ads dot T X T आप जैसे ही ऐड कर देंगे, आप ब्लॉगर में भी ऐड कर सकते हो, ब्लॉगर में ईजी है, सेटिंग में जाके ऐड कर सकते हो। और अगर आप वर्डप्रेस पे हैं तो public H T M L file जो होती है उसके अंदर आप इसको अपलोड कर सकते हो। तो जैसे आप ads dot T X T कर दोगे उसके बाद ये आपको तीन से चार दिन लगते हैं, आपको जो है ये अपना डैशबोर्ड दे देंगे। फिर आप जब आपको एक ईमेल मिल जाएगा, आपका अपना ईमेल होगा और एक पासवर्ड ये आपको क्रिएट करके दे देंगे जिससे आप यहाँ पर लॉगिन कर सकोगे। तो इसका लॉगिन पेज मैं आपको जल्दी दिखा दूंगा और इसकी रिव्यू जो है फुल रिव्यू मैं ट्रस्टेड एड नेटवर्क पर यहाँ पे अपलोड कर दूंगा। साथ में इजोइक पर भी मैं काम कर रहा हूँ तो इजोइक का भी आपको दिखा दूंगा। बाकी वीडियो इतनी थी, ट्रस्टेड एड नेटवर्क पर जरूर ज्वाइन करना, आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। मैं कुछ ख़ास एड नेटवर्क जो है जिनके बारे में आपको नहीं पता तो वो मैं यहाँ पे शेयर करूँगा। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।